नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. कुम्भ राशि वालों, आज हम आपसे बहुत खूबसूरत बात करने वाले हैं, लेकिन थोड़ा कड़वा होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आज हमारा टॉपिक है, आपकी खुशियों को क्यों लगती है नज़र, कभी सोचा है आपने? आज हम आपको कुछ खास बातें बताएँगे और कुछ सच्चाई जिससे आपको रूबरू होना बहुत आवश्यक है, अगर आप चाहते हैं ज़िंदगी में सफल होना तो। और आज एक बहुत ही खूबसूरत ज्योतिषी उपाय भी बताएँगे कुम्भ राशि वालों को कि जीवन में अगर स्ट्रगल बढ़ गया है, संघर्ष बढ़ गया है, तो क्या करें एक उपाय जो आपके जीवन को बहुत ही खूबसूरती के साथ आगे बढ़ा दे। तमाम बातें आपके साथ शेयर करेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहें। और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। ये जो कुंभ वाले होते हैं ना, ये भचक्र की ग्यारहवीं राशि है। शनिदेव इनके स्वामी हैं और वायु तत्व की स्थिर राशि है। अब जो कुम्भ राशि है ना, यहाँ पर कोई भी ग्रह उच्च या नीच का नहीं होता और कुम्भ राशि हो या लग्न हो, आम तौर पर ऐसा होता है कि ये लोग लंबे दुबले, लेकिन कभी-कभी एकदम से नकारात्मक भी सोच हो जाता है इनका, लेकिन कभी-कभी होता है। पर अपने काम में मशगूल रहने वाले और मजबूत शरीर के स्वामी होते हैं, दिमाग बहुत तेज होता है और इनका प्रशंसा करना, चाप चापलूसी करना जैसी चीज़ों से आप चाहेंगे कि इनको बरगला दे तो फिर आप भूल जाइए, क्योंकि इनका दिमाग ज़रूरत से ज़्यादा दूर तक चला जाता है और हर एक चीज़ के बारे में बड़े तह तक जाते हैं। इसीलिए तो कुंभ वालों को औरों से जुदा कहा जाता है। वैसे कुंभ राशि वाले जो होते हैं ना, दो तरह के होते हैं। एक होते हैं थोड़े से शर्मीले, एक हो यानी कि यहाँ पर जो शर्मीला वाला पक्ष है ना, इसमें धैर्य, कोमलता, संवेदनशीलता और थोड़ा सा दिखावटीपन होता है। लेकिन कभी-कभी कुछ चीज़ें इनके चरित्र की काफ़ी गहराई में छुपा होता है। हालांकि दूसरी तरफ एक ऐसे कुंभ वाले होते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इच्छा, मजबूत इच्छा शक्ति वाले, मजबूत तरीके से अपने आप को प्रेजेंट करने वाले, ईमानदार होते हैं। आमतौर पर कुंभ वाले ईमानदार ही होते हैं, क्योंकि इनका जो दृष्टिकोण है वो बहुत विशाल होता है, बहुत विस्तृत, और ये तर्क, इनका जो तर्क क्षमता है ये अद्भुत होता है, अद्भुत होता है और इनके सामने हर कोई हार जाए। इतने ही बहुत ही बारीकी के साथ, इतने निष्पक्ष तरीके के साथ तर्क देते हैं कि लोग एक बार सोचने को विवश हो जाते हैं। वैसे कभी-कभी कुंभ वाले जो होते हैं ना, बस ये समझ लें कि थोड़े से सनकी हो जाते हैं, पर पॉजिटिव अगर चीज़ें देखा जाए तो बहुत ही खूबसूरत होते हैं। हमेशा ही कुंभ वाले बहुत जल्दी कभी कभी क्या होता है, इनको एक ही जगह, एक ही जगह स्थिर होना, पुरानी चीज़ों को लेकर चलने जैसी चीज़ें इनके साथ हो जाती है, पर फिर भी अपने सिद्धांतों के प्रति बड़े ईमानदार होते हैं। लेकिन ये तो थी कुंभ वालों की कुछ खास बातें जो इनको सबसे जुदा बनाती है। लेकिन आज हमारा टॉपिक ही कुछ और है। आज तो हम बात करने वाले हैं कुंभ वालों के बारे में एक ऐसा राज जो आपके जीवन की तमाम पन्नों को खोलेगा और एक नहीं, चार कड़वी बातें आपसे करेंगे हम। तो देखते हैं अभी तक का हमारा आपका साथ कितना हद तक करीब ला पाया है। क्योंकि अगर हम आपको, चूँकि अब दुनिया में हर बारहवां व्यक्ति कुंभ राशि का है और हर कुंभ राशि वाले एक ही तरीके का हो ये भी जरूरी नहीं है, लेकिन फिर औसत एक जो राशिगत गुण होता है वो लगभग हर किसी में होता है। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं। कुंभ राशि जो है ना, वायु तत्व की राशि है और कुंभ राशि का मालिक स्वयं शनि है। अब यहाँ पर शनिदेव का इनके जीवन में बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। यहाँ पर ये आप कह सकते हैं कि इनका जीवन पूरी तरह शनिदेव पर निर्भर करता है। लेकिन आज थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। किस्मत कुंभ वालों को ऐसी जगह ले जाती है जहाँ ये लोगों को, ढेर सारे लोगों को प्रभावित करते हैं, या आप ऐसा समझ सकते हैं कि लोग इनको सुनना चाहते हैं, इनको फॉलो करना चाहते हैं, इनके अंदर काम करना चाहते हैं, क्योंकि इनकी हंसी, इनकी मुस्कान, इनकी बात करने का तरीका सब कुछ औरों से जुदा होता है, जो लोगों को जोड़ता है, तोड़ता नहीं है। लेकिन अगर इन्हें खुश रख सकते हैं तो फिर ये खुद कैसे भी हो आपको बहुत ऊंचाइयों पर पहुंचा देंगे। लेकिन जरा सा भी किसी बात को लेकर ठेस पर गई, इन्हें पहुंच गई तो सनकी भी एक नंबर के होते हैं, फिर तो आपकी खैर नहीं है। ऐसे में इन्हें अकेला छोड़ देना ही बहुत अच्छा होता है, क्योंकि ये खुद ब खुद ही कुछ देर में ठीक हो जाते हैं। तो ये जो कुंभ वाले हैं ना, कुछ ज़्यादा ही लापरवाह होते हैं। ये पहली बड़ी कमजोरी है आपकी। कड़वा सच जिसे हम कहते हैं, हमने टाइटल में लिखा है चार कड़वा सच, लेकिन खूबसूरत। लापरवाह एक नंबर के होते हैं और ये लापरवाही में दूसरों के चक्कर में हाथ आया मौका बड़े आराम से गवा देते हैं, यानी निकल गया। अब अब आप चाहोगे, आप शनिदेव की राशि हो, आप ईमानदार हो, मान के चलते हैं। अब हर कोई ईमानदार है ये तो जरूरी नहीं। लोग आपके साथ क्यों आते हैं? सिर्फ इसलिए कि आपके थ्रू वो कोई काम निकलवा सकें, आपके थ्रू कोई काम उनको बनवाना है, या फिर कोई ऐसा काम जहां उनसे नहीं हो पा रहा है तो चलो आपसे थोड़ा सा यहाँ पर हेल्प लिया जाए। अब आप क्या सोचते हो? आप सोचते हो हम तो बड़े महान हो गए, हमारे तो बहुत सारे अनुयायी हैं, लेकिन ये सच भी है तो उतना ही गलत है, क्योंकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। अगर किसी व्यक्ति का कोई स्वार्थ है तो आपके तरफ खींचेगा, स्वार्थ नहीं है तो इस दुनिया में कोई किसी का नहीं है, ये बात याद रखिए। लेकिन दूसरी तरफ दूसरी तरफ आप हाथ आया मौका लापरवाही के चक्कर में गवा देते हैं और ये आप पर बहुत भारी पड़ता है। अगर आप कुंभ राशि के हैं, आप ये हमारा वीडियो देख रहे हैं, आपको किसी चीज़ का बुरा लगे तो माफ़ करें, लेकिन हमारा काम ही है आपको सही राह पर आगे बढ़ने के लिए देखना, आपको आगे बढ़ते देखना, और इससे ज़्यादा हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए। दूसरी बात देखिए, यहाँ पर होता क्या है ना, अगर आप लापरवाही से बचना चाहते हैं तो क्या करें ये भी हम आपको बताएंगे। लेकिन एक और चीज़ होती है, कभी-कभी कुंभ वाले लॉटरी, जुआ, सट्टा, एक्स्ट्रा मेडिकल अफेयर, रिलेशनशिप जैसी चीज़ों में पड़ जाते हैं। अब ये भी कड़वी सच है, ये आपका कसूर नहीं, ये तो आपके राशिगत स्वभाव है, आपके आप में गुण है। अब बहुत सारे कुंभ वाले कहेंगे हम तो ऐसे नहीं हैं, नहीं है तो अच्छी बात है, इसका मतलब है आप बड़े ही ज़्यादा अपने आप पर काबू पा सकते हैं। लेकिन एक ना एक बार आप इन चक्करों में पड़ते हैं, अमूमन हर कोई पड़ता है, लेकिन कुंभ वालों को पड़ने की संभावना यहाँ ज़्यादा होती है। तो ऐसे में इन चीज़ों से आपको बचना चाहिए। कभी-कभी क्या होता है, गलत संगति इनको आकर्षित कर लेती है, तो यहाँ गलत संगति में गलत काम करने से आपको बचना चाहिए। अब रातों रात तो कोई भी व्यक्ति अमीर नहीं हो सकता, हाँ अब वैसा ही कोई बिरला हो तो वो अलग चीज़ है, लेकिन शॉर्टकट का रास्ता बिल्कुल भी ना अपनाएं। और दूसरी बात, जीवन में कोई ऐसा काम करे जहां लोग आपको सुनते हों, समझते हों, ऐसा क्षेत्र आपको करना चाहिए, ऐसा क्षेत्र आपको चुनना चाहिए जहां आप लोगों को नेतृत्व कर सकते हैं, क्योंकि इन क्षेत्रों में आपको सफल होने की संभावना ज़्यादा मिलती है, होती है, क्योंकि आपको ढेर सारे लोग पसंद होते हैं। अब ऐसे में आप चाहें तो टीचिंग वाले करियर को भी आप चुन सकते हैं, कोई भी करियर। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें हैं। अब ये तो थी कुछ कड़वी सच्चाई जो आपके जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है आपको जानना, क्योंकि ये चीज़ें आपको हमेशा ही सही रास्ते पर आगे बढ़ने में मदद करता है, भटकाव से बचाता है। तो अभी तक हमने आपको कुछ ऐसी बातें बताई जो आपको सुनकर शायद एक बार फिर से आप जीवंत हो उठे हों, और शायद बहुत बार दुखती रग भी छू लेते हैं हम, उसके लिए माफ़ करें। तो अब बात करते हैं, जैसा कि अभी का वक्त है, लोगों के जीवन में स्ट्रगल बढ़ गए हैं, लोगों के जीवन में संघर्ष बढ़ गए हैं, लोगों के जीवन में बहुत सारी परेशानियां आ गई है। अब ऐसे में क्या करें?
देखिए, वैसे तो कुंभ वालों के जीवन में आपके स्वास्थ्य को लेकर संघर्ष होता है, आपके लाइफ स्टाइल को लेकर संघर्ष होता है, मेंटल और फिजिकल रूप से संघर्ष होता है। यानी दिमाग आप बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपका दिमाग जैसे लगता है अब फट पड़ेगा, अब बेचैन हो रहा है, जैसी चीज़ें आपके साथ होती रहती है। तो मेंटल और फिजिकल शारीरिक रूप से जीवन में आपको कष्ट ज़्यादा होता है, इनसे आपको बचना चाहिए। लेकिन क्या करें कि सब कुछ बेहतर हो जाए? तो चलिए जानते हैं। देखिए, एक तो सोमवार के दिन भगवान शिव को घर में भी आप कर सकते हैं, पास में मंदिर है तो जाके कीजिएगा। पंचामृत अर्पित करें, दूध, दही, घी, शक्कर और शहद मिलाकर पंचामृत बनाइए, थोड़ा सा बनाइए, शिव जी को अर्पित करें और फिर एक लोटा जल अर्पित करें। और अगर संभव हो तो तुलसी की माला गले में पहने, आपको लाभ होगा। ये राशिगत चीज़ें हैं जो कि आपको सूट भी करेगा। लेकिन एक बात याद रखिएगा, माला पहनकर नॉनवेज मत खाइएगा। जब नॉनवेज खाना हो माला खोलकर रख दें और फिर नहा धोकर आप पहन लें इस माला को। आप देखिएगा धीरे धीरे आपकी लाइफ बेहतर होने लगेगी। तो ये चीज़ें शिव जी को मनाने से क्या होगा, आप चाहें ना तो सारा दिन नमः शिवाय नमः शिवाय मानसिक रूप से जप करते रहें। ऐसा भी करने से आपके जीवन की ढेर सारी मुश्किलों से आपको मुक्ति मिलेगी और आप एक बहुत ही खूबसूरत खूबसूरती के साथ आगे बढ़ेंगे। तो हम आपसे विदा लेंगे। हर हर महादेव, धन्यवाद।